Assalamu alaikum dear students, this is Romiya Rashid wani. I hope आप सब ठीक होंगे। तो today I have come up with another lecture that is crops for Europe. Crops for Europe ruling the countryside chapter का दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हमने रेवेन्यू के बारे में पढ़ा, उसमें हमने रेवेन्यू के बारे में फोकस किया कि कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ से रेवेन्यू कलेक्ट किया। जब उनको राइट्स मिली, कब मिली थी rights? On twelfth August 1765 company became the chief financial administrator of the territories under its control. तो उसके बाद उन्होंने uh, कैसे रेवेन्यू को कलेक्ट किया, कितना रेवेन्यू लगाया, रेवेन्यू हाई था कि लो था, वो मैंने पिछले वीडियोस में पढ़ाया था। परमानेंट सेटलमेंट के बारे में, प्रॉब्लम्स ऑफ परमानेंट सेटलमेंट के बारे में, महलवारी सेटलमेंट के बारे में, मनरो सिस्टम के बारे में, तो उनमें क्या-क्या ड्रॉबैक्स थे। उन्होंने जब वो सिस्टम यहाँ पे डिवाइस किया तो उस, उस सिस्टम से यहाँ के आम लोग, आम लोगों पे क्या असर पड़ा, तो साथ ही उनमें क्या-क्या ड्रॉबैक्स थे, तो उन ड्रॉबैक्स का असर पीजेंट्स पे क्या पड़ा और ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या पड़ा, उसके बारे में मैंने सब कुछ पिछले वीडियोस में पढ़ाया है। तो अब तक का ये पार्ट फर्स्ट था। अब हम यानी कि फर्स्ट पार्ट जो था वो रेवेन्यू के बारे में था, और अब हम सेकंड पार्ट पे आते हैं, वो क्रॉप्स है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को जब फाइनेंशियल पावर्स मिल जाते हैं, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन पावर पावर्स मिल जाते हैं, तो वो कंट्री साइड की तरफ रुख कर देते हैं, क्योंकि वहाँ से ही वो रेवेन्यू कलेक्ट कर सकते थे। कहाँ कहाँ से? विलेज से। तो उसके बाद रेवेन्यू के साथ साथ उनकी नज़र क्रॉप्स पे भी गई। कुछ ऐसे क्रॉप्स इंडिया में उगते थे, आ, कुछ ऐसी क्रॉप्स की कल्टीवेशन होती थी जिनकी ज़रूरत यूरोप में बहुत ज़्यादा थी। तो उन क्रॉप्स में तो कंपनी ने फोकस किया कल्टीवेटर्स को कि आप इन क्रॉप्स की कल्टीवेशन करो। तो ज़्यादा ज़रूरत थी ओपियम और इंडिगो की। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, ओपियम जो है ये एक किस्म का नशा है, तो इंडिगो एक कलर है। कौन सा कलर? Blue colour. तो मिड नाइनटीन सेंचुरी में ईस्ट इंडिया कंपनी को जब ये रियलाइज हुआ that the countryside could not only yield revenue, it could also grow the crops that Europe required, तो उन्होंने फोर्स किया, दे परस्यूडेड और we can say they forced the cultivators in various parts of India to produce other crops. तो आपको तो पता ही है, किसान जो हैं वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से फसल उगाते हैं। तो जब पीजेंट्स ने नहीं माना तो इन्होंने फोर्स किया कि आप वो कल्टीवेट करो जो हम बोलेंगे। तो कल्टीवेटर्स को इंडिगो और ओपियम उगाने पर फोर्स कर दिया गया, क्योंकि उनकी ज़रूरत यूरोप में बहुत ज़्यादा थी। तो यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स थे, ये तो आपको पता ही है कि India is the seventh largest country in the world. तो उस समय तो वो ज़्यादा ही बड़ा दिख रहा होगा, क्योंकि उस समय तो आ, पाकिस्तान और बांग्लादेश भी साथ ही था इंडिया के, उनकी पार्टीशन नहीं हुई थी। तो यूरोप तो एक छोटा सा मुल्क था इंडिया के सामने। तो इन्होंने ये रियलाइज़ कर किया कि Countryside can provide the crops that Europe required. तो यहाँ पर जगह भी बहुत है, तो हम इन फसल तो हम ये फसल कल्टीवेट करवा सकते हैं। तो they forced the cultivators to produce other crops such as jute in Bengal, tea in Assam, sugar cane in the United Provinces and wheat in Punjab, cotton in Maharashtra, Punjab, um, cotton in sorry cotton in Maharashtra and Punjab, rice in Madras. तो इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी यूरोप की इंडस्ट्रीज़ में। तो अब ब्रिटिशर्स ने क्रॉप्स पे भी ध्यान देना शुरू कर दिया। तो वो अब यहाँ से रेवेन्यू ही नहीं बल्कि क्रॉप्स भी लेके यूरोप जाते थे। तो इससे कंपनी को, इससे यहाँ के लोगों पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा, क्योंकि हम एक छोटा सा पार्ट ले लेते हैं यहाँ पे बंगाल का। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जूट है। जूट के बारे में मैंने आपको बताया, बंगाल के पीजेंट्स को फोर्स किया गया कि यहाँ के पीजेंट्स को, यहाँ के पीजेंट्स को ये फोर्स किया कि आप अपने, अपना जो लैंड है उसमें आप जूट का फसल उगा दो। तो एक पीजेंट है, उसके पास एक छोटा सा लैंड का टुकड़ा है, उसमें वो अपने बच्चों के लिए फसल उगाता है। एक तो ब्रिटिशर्स को उसको इसी लैंड से ब्रिटिशर्स को रेवेन्यू देना पड़ता था, साथ ही अब यहाँ से ही जो ब्रिटिशर्स थे उनको ये बताया गया कि आप जूट कल्टीवेट करो इस लैंड में, और वो सारा जूट वो इसी रेवेन्यू से वो खरीद के ले जाते थे। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा सफ़र कौन कर रहा था? पीजेंट्स कर रहे थे। तो ब्रिटिशर्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ किससे? जो जो वो कल्टीवेट यहाँ से कर रहे थे उससे वो ज़्यादा, उससे उनको ज़्यादा फ़ायदा मिल, मिलता था। तो वो यहाँ के ही रेवेन्यू से, यहाँ के ही पैसों से यहाँ का सामान खरीदते थे। तो यहाँ पे आपको पता चला कि पीजेंट्स जो थे वो ज़्यादा सफ़र, यहाँ का जो कॉमन पीपल था, आम लोग जो थे वो ज़्यादा सफ़र कर रहा था। तो अब साथ ही इंडिगो की फ़सल यहाँ पे उगा दी गई। बाकी जो कल्टीवेटर्स थे तो वहाँ पे इंडिगो की कल्टीवेशन भी करवा दी गई। तो इंडिगो एक ऐसी कल्टीवेशन अगर किसी लैंड में इंडिगो कल्टीवेट किया किया जाता था, यहाँ पे आप ये अच्छे से समझना कि अगर कोई पीजेंट अपने लैंड में इंडिगो कल्टीवेट कर, करता है हम्म, तो तीन सालों तक उस लैंड में कोई भी हम फ़सल बाद में नहीं उगा पाते थे। तो यहाँ भी पीजेंट्स ही कॉमन पीपल ही टेंशन में आ जाता था। तो this was all for today next topic में हम इंडिगो के बारे में पढ़ेंगे। इंडिगो कलर जो है, इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है तो उसी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक स्टे सेफ़ स्टे हैप्पी खुदा हाफिज़।